नमस्कार दोस्तों अपना देश चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है दोस्तों गर आप धन से संबंदि समश्राओं का सामना कर रही हैं तो इस अमाउश्रा मोका नगवाएं शनिवारी अमाउश्रा का दिन माल लक्ष्मी को प्रसन्न करने का सबसे सही समय होता है इस दिन माल लक्ष्मी से जो मांगो वो वरदान मिल जाता है और जिस व्यक्ति पर एक बार माल लक्ष्मी के रुपा हो जाती है उसे जीवन में फिर कभी भी आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता तो चलिए जानते हैं उस आसान से उपाय के बारे में जिसे आजमा कर आप धन्वान बन सकते हैं इसके लिए आपको अमाउशा के दिन किसी पीपल की व्रक्ष के समीप जनेव और संपून पूजन सामगरी लेकर जाना है फिर पीपल की पूजा करके जनेव वर्पित करना है इसके बाद भगवान विश्नु का ध्यान करना है ध्यान करने के बाद पीपल की परिक्रमा करते ह ओम नमो भगवति वासु देवाय मंत्र का जाब करना है फिर माल लक्षमी और भगवान विश्णु से अपनी समस्रा कहने है और निवारन के लिए सच्ची मन से प्रात्ना करने है इस उपाय को करने से निसंधी आपकी सारी समस्राइं दुर हो जाएंगी इसके लावा हो सके ही तो इस दिन मश्लियों को गेहूं के आटे की गोलिया बनाकर जरूर खिलाएं और चीटियों को आटे में पीसी चीनी मिलाकर खिलाएं ऐसा करने से माल लक्षमी आप पर शिग्र ही प्रसन हो जाएगी उम्मीद है दोस्तों आपको मारा यह वीडियो अच्छा लगाओगा अगर आप कोई जानकर यह अच्छी लगी है तो आप इसे अपने दोस्तों और फेमिली मिंबर्स के साथ भी जरूर शेयर करें और साथ ही अगर आपने हमारा चैनल अब भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही कर लीजिए और साथ ही सब्सक्राइब बिटन की पास बने बैल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि चैनल की लेटेस्ट अपडेट आपको तुरंत ही मिल सकीए धन्यवार